जय हिंद, welcome to success exit. तो देखिएगा यहाँ पर जो आपको हमने पहले अपडेट दी थी कि BRO Gref की आपके साल 2021 में जो नई भर्ती आने वाली है वो आपके दिसंबर के फर्स्ट वीक में आउट हो जाएगी। और यहाँ पर बिल्कुल सही साबित हुई है हमारी जानकारी। आपके जो ऑफिशियल भर्ती है, जो आपका ये वाला ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आपका BRO Gref की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आ चुका है। तो यहाँ पे देखिएगा आपके BRO Gref की इस भर्ती के जो भी आपकी Complete Selection Process है वो हम बिल्कुल आपके ए टू जेड पॉइंट को लेकर डिस्कस करने वाले हैं। चलिएगा सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपकी जो भर्ती है वो आपकी ऑफिशियल वेबसाइट पर आई है या फिर नहीं, इसका लाइव प्रूफ चलिए आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा जो आपके BRO Gref की ऑफिशियल वेबसाइट है वो यहाँ पर हमने ओपन की हुई है। और आप सभी जानते हैं कि BRO Gref की आपकी कोई भी ऑफिशियल अपडेट होती है, आपकी कोई भी न्यू रिक्रूटमेंट होती है, कोई नई भर्ती होती है, वो किस सेक्शन में पब्लिश होती है, व्हाट्स न्यू के सेक्शन में। तो जब आप थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिएगा जो आपका पहला यहाँ पर न्यूज़ दिया गया है वो कौन सा है, व्हाट्स न्यू का publication of vacancies for a recruitment against ADVT number zero two slash two zero two one, यानी कि आपके साल 2021 की जो दूसरी भर्ती है वो आपकी पब्लिश हो चुकी है। अब चलिएगा आपका ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करते हैं और आपकी भर्ती के जो भी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है वो डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा जो आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो हमने ओपन किया हुआ है BRO Gref की नई भर्ती का। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको बता देते हैं कि ये जो भर्ती आपके रहने वाली है, टोटल देखिएगा आपका उनतालीस पेज का ये आपका ऑफिशियल नोटिफिकेशन रहने वाला है। तो ये जो आपकी भर्ती है ना वो आपकी ऑफलाइन रहने वाली है। कहने का मतलब ये है कि इस भर्ती के लिए आपको कैसे अप्लाई करना है, तो आपको ऑफलाइन तरीके से डाक के द्वारा अपना फॉर्म अप्लाई करना है। यहाँ पर बात करें कि आपके फॉर्म क्या अप्लाई होने स्टार्ट हो चुके हैं, तो हाँ जी बिल्कुल आपके जो फॉर्म है ना वो आपके अप्लाई होने स्टार्ट हो चुके हैं। अगर बात करें आपके फॉर्म को अप्लाई करने की लास्ट डेट कौन सी रहेगी, तो ध्यान से सुन लीजिए, आपके लास्ट डेट है 17 जनवरी 2022। कौन सी लास्ट डेट है? 17 जनवरी 2022 आपके फॉर्म को ऑफलाइन तरीके से अप्लाई करने की लास्ट डेट यहाँ पर रहने वाली है। अब यहाँ पर जो भी आपकी जानकारी है बिल्कुल आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग बताने वाले हैं, तो इसलिए हर एक अपडेट को आप ध्यान से सुनिएगा। तो यहाँ पर आप सभी देखिए जानते हैं कि आपकी भर्ती किसके अंडर पब्लिश हुई है, वो हुई आपकी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर और किसके तहत, आपकी BRO Gref के तहत। अब देखिए आपकी जो पोस्ट है जो कि आपको हमने पहले बताई थी और जो वैकेंसी आपको हमने पहले बताई थी, सेम चीज़ आपको यहाँ पर देखने को मिली है कि टोटल कितनी पोस्ट पर आपकी वैकेंसी आउट हुई है। तो टोटल देखिए तीन सौ वैकेंसी आपकी इस भर्ती में रहने वाली है, जो कि आपकी पोस्ट वाइज डिवाइड और कैटेगरी वाइज डिवाइड है। सबसे पहले बात करते हैं आपकी जो पेंटर ट्रेड है उसकी वैकेंसी जो आउट हुई है वो टोटल कितनी वैकेंसी है, तो टोटल देखिए आपकी पेंटर की यहाँ पर तैंतीस वैकेंसी रहने वाली है। और पेंटर के सबसे ज़्यादा वैकेंसी आपकी किस कैटेगरी की है, वह है ओबीसी कैटेगरी की। तैंतीस में से बाईस वैकेंसी आपकी ओबीसी कैटेगरी की रहने वाली है। इसके बाद अलावा बात करें आपकी यूआर कैटेगरी में कोई वैकेंसी पेंटर की नहीं है, एससी की छः वैकेंसी, एसटी के दो वैकेंसी और ईडब्ल्यूएस की तीन वैकेंसी पेंटर ट्रेड की रहने वाली है। देन हम बात करें आपके अगले पोस्ट के बारे में, तो वो आपकी कौन सी है, तो वो है आपकी एमएसडब्ल्यू मेस वेटर की। तो मेस वेटर में देखिएगा आपकी जो वैकेंसी है ना वो टोटल दो सेक्शन में डिवाइड है। एक आपकी करंट वैकेंसी है, दूसरी आपकी बैकलॉग वैकेंसी है। लेकिन आपको कंफ्यूजन नहीं होना है, आप लोग दोनों ही यहाँ पर सेक्शन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, करंट और बैकलॉग वैकेंसी के लिए। अब बात करें देखिएगा यहाँ पर आपकी जो करंट वैकेंसी है मेस वेटर की वह टोटल आपकी ग्यारह वैकेंसी, जिसमें आपके जनरल के लिए सात, एससी के तीन, एसटी की कोई वैकेंसी नहीं है, ओबीसी की कोई वैकेंसी नहीं है और ईडब्ल्यूएस की टोटल एक वैकेंसी यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाली है मेस वेटर की। वही बात करें बैकलॉग वैकेंसी, तो आपकी एक वैकेंसी बैकलॉग की रहने वाली है जो कि आपकी एससी कैटेगरी की दी गई है। अब इसमें एक चीज़ आप नोट कीजिएगा कि यहाँ पर आपकी जो रिजर्व कैटेगरी है जैसे कि एससी, एसटी, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस है, तो अगर आपकी कैटेगरी की कोई यहाँ पर पोस्ट की वैकेंसी नहीं है, जैसे कि मेस वेटर में आपकी एसटी, ओबीसी कैटेगरी की वैकेंसी नहीं है लेकिन आपकी जनरल कैटेगरी की वैकेंसी है, तो आप जो भी रिजर्व कैटेगरी वाले कैंडिडेट हैं वो आप लोग जनरल में अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन वहां पर आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी होगी कि वहां पर जो भी आपका क्राइटेरिया होगा वो आपका किसके अकॉर्डिंग होगा, तो जो आपकी जनरल कैटेगरी है, जो आपकी यूआर कैटेगरी है, उसके अकॉर्डिंग ही आपको सभी क्राइटेरिया फुलफिल करना होगा। लेकिन इसमें आपको एक चीज़ और ध्यान रखनी है कि अगर आपकी जनरल की वैकेंसी नहीं है और आपकी कैटेगरी ओबीसी है और आपकी ओबीसी कैटेगरी की वैकेंसी भी नहीं है लेकिन आपकी एससी कैटेगरी की वैकेंसी है, तो आपकी जो रिजर्व कैटेगरी है ना, रिजर्व कैटेगरी में मात्र आपके जो रिजर्व कैटेगरी वाले कैंडिडेट हैं वही अप्लाई कर सकते हैं। आपके जो अदर रिजर्व कैटेगरी है फिर जनरल कैटेगरी है उसमें आप रिजर्व कैटेगरी में फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते, ये चीज़ आप नोट कीजिएगा। अब वहीं अगर बात करें आपके अगले पोस्ट की, तो वो है आपके व्हीकल मैकेनिक की, जो कि आपकी इस भर्ती की सबसे बड़ी पोस्ट रहने वाली है, जिसकी टोटल कितनी वैकेंसी है, टोटल देखिएगा आपकी दो सौ वैकेंसी यहाँ पर रहने वाली हैं, जिसमें यूआर की 121, एससी की इक्यावन, एसटी की 28, ओबीसी की चौंसठ और आपकी ईडब्ल्यूएस की उनतीस वैकेंसी यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाली हैं। अब यहाँ पर क्वालिफिकेशन वगैरह को लेकर, सिलेक्शन प्रोसेस को लेकर आपको डाउट में नहीं आना है, बिल्कुल सारी बातें आपको हम बताने वाले हैं, थोड़ा सा पेशेंस बनाए रखिएगा। बात करें आपके अगले पोस्ट की, तो यहाँ पर आपके सबसे लास्ट की पोस्ट है ड्राइवर की, driver mechanical transport OG. OG का मतलब होता है ऑर्डिनरी ग्रेड। तो यहाँ पे देखिएगा आपके ड्राइवर की वैकेंसी कितनी है, आपके टोटल 16 वैकेंसी है, जिसमें से आपकी यूआर की आठ कैटेगरी सॉरी आठ वैकेंसी, एससी की कोई वैकेंसी नहीं है, एसटी की सात वैकेंसी, ओबीसी की कोई वैकेंसी नहीं है और ईडब्ल्यूएस की एक वैकेंसी। तो टोटल कितनी वैकेंसी है आपके ड्राइवर की टोटल सोलह वैकेंसी यहाँ पर आपको देखने को मिलने वाली है। लेकिन आपको यहाँ पर जो एससी वाले हैं, जो ओबीसी वाले हैं, जिनके ड्राइवर की वैकेंसी नहीं है, वो लोग किसके अगेंस्ट अप्लाई कर सकते हैं, जनरल के अगेंस्ट है। तो यहाँ पर देखिए इन सभी को मिलाकर painter, mess waiter, vehicle mechanic और ड्राइवर, इन चारों को मिलाकर और सभी कैटेगरी को मिलाकर कितनी वैकेंसी आउट हुई, टोटल आपकी तीन सौ चौवन वैकेंसी यहाँ पर आउट हुई है। अब चलिएगा यहाँ पर बात करते हैं कि आपकी जो यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, आपकी जो एज लिमिट है, फॉर्म को अप्लाई करने की प्रोसेस है, वो कैसे क्या रहने वाली है। इसके अलावा देखिए ये आपका एप्लीकेशन फॉर्मेट रहने वाला है। जो आपको फॉर्म अप्लाई करना है ना, वो आपको इसी फॉर्मेट में और ये वाला फॉर्म आपको अप्लाई करना है, ये चीज़ आप नोट कीजिएगा। फॉर्म को अप्लाई करने की प्रोसेस आपको हम जरूर बताएंगे, थोड़ा सा वेट कीजिएगा। अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पर जो आपका कॉल लेटर आने वाला है उसके लिए आपके जो क्वालिफिकेशन होने चाहिए, जो आपका क्राइटेरिया रखा गया वो क्या कुछ है, चलिए हम वो देख लेते हैं। तो देखिएगा यहाँ पर आपकी Bro Gref की जो ये वाली भर्ती है इसमें कौन अप्लाई कर सकते हैं, तो आपके ओनली जो मेल कैंडिडेट है ना वही इस भर्ती के लिए एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। जो फीमेल कैंडिडेट हैं वो इस भर्ती के लिए एलिजिबल नहीं है, वो अप्लाई नहीं कर सकती है। अब बात करें देखिएगा यहाँ पर आपकी जो भर्ती है इसमें जो भी आपकी पोस्ट हैं तो उनकी पोस्ट में ध्यान से सुन लीजिए, आपका जो पीईटी होने वाला है फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट, और इनका जो प्रैक्टिकल टेस्ट होने वाला है जिसको हम ट्रेड टेस्ट भी बोलते हैं, या फिर आपका जो रिटन टेस्ट होने वाला है वो कहाँ पर होगा, तो वो सब आपका होने वाला है ग्रिफ सेंटर पुणे में। लेकिन मेरी एक बात नोट कीजिए, आपकी इस वाली भर्ती से पहले Bro Gref की साल 2021 में ही आपकी एक और भर्ती आउट हुई थी, और वहां पर क्या हुआ था कि आपकी एसकेटी की और आपकी डीईएस ड्राइविंग इंजन स्टैटिक की भर्ती आई थी, पोस्ट आई थी, और वहां पर जो कैंडिडेट हैं जिनको एग्जाम देना था उनकी संख्या ज़्यादा होने की वजह से जो आपका एग्जाम सेंटर है ना वो आपका पुणे के अलावा भी और जगह बनाया गया था। तो आपको ये बात नोट करनी कि आपका जो एग्जाम सेंटर है वो आपका पुणे ही रहेगा, लेकिन अगर आपके जो कैंडिडेट हैं उनकी संख्या ज़्यादा हो जाती है तो आपका सेंटर अलग जगह भी बनाया जा सकता है। लेकिन आपको जो फिजिकल का सेंटर होगा और जो आपका ट्रेड टेस्ट का सेंटर होगा वो आपका ग्रिफ सेंटर पुणे ही रहने वाला है। ओके, अब चलिए हम बात करते हैं कि आपकी जो पोस्ट रहने वाली है उन सभी पोस्ट की आपकी एज लिमिट क्या रहेगी। तो सबसे पहले आपकी जो पोस्ट है वो है आपकी एमएसडब्ल्यू पेंटर की। तो पेंटर के लिए देखिएगा आपकी जो एज लिमिट है जनरल कैटेगरी के लिए वो कितनी रहेगी, वो आपकी रहेगी 18 से 25 साल है। लेकिन यहाँ पर आपको एज में छूट मिलेगी, वो किसको कितनी मिलेगी, तो ओबीसी को 3 साल आपकी एज में छूट मिलेगी और जो एससी और एसटी कैटेगरी है इनको एज में यहाँ पर 5 साल की छूट मिलने वाली है। इसके अलावा आपका जो अगले पोस्ट है वो है आपकी एमएसडब्ल्यू मैस वेटर की। तो मैस वेटर के लिए देखिएगा आपकी जो एज लिमिट है वो आपकी 18 से 25 साल है और यहाँ पर भी आपको एज में छूट मिलने वाली जो कि आपको हमने पहले बताया था ओबीसी को 3 साल और एससी एसटी को 5 साल। इसके अलावा आपकी जो अगली पोस्ट है वो है आपकी व्हीकल मैकेनिक की। तो व्हीकल मैकेनिक के लिए देखिएगा आपका जो एज लिमिट है ना वो आपकी 18 से 27 साल रहने वाली है। यहाँ पर भी आपको एज में छूट मिलेगी सेम आपको जो मैंने पहले बताया एस सी एस टी को और ओबीसी को। वहीं बात करें आपकी जो लास्ट की भर्ती है, लास्ट की पोस्ट है इस वाली भर्ती में, वो है आपके ड्राइवर की। तो ड्राइवर मैकेनिकल ट्रांसपोर्ट के लिए ऑर्डिनरी ग्रेड के लिए आपका जो एज लिमिट है जनरल के लिए ई डब्ल्यू एस के लिए वो आपकी होने वाली है अट्ठारह से सत्ताईस साल। और यहाँ पर बात करें आपकी एज में छूट की, तो यहाँ पे देखिए आपको यहाँ पर बिल्कुल ऑफिशियल भी दिखा देते हैं कि आपकी जो एज में छूट है जनरल को ओबीसी को एज में कोई छूट नहीं है, एससी एसटी को एज में पाँच साल की छूट है और आपकी जो ओबीसी कैटेगरी है इसको एज में तीन साल की छूट मिलने वाली है। इसके अलावा जो एक्स सर्विसमैन है उनको उनके सर्विस के अकॉर्डिंग छूट यहाँ पर एज में मिलने वाली है। और अब बात करें आपके जो जम्मू कश्मीर के माइग्रेट कैंडिडेट है उनको भी एज में कितनी छूट मिलेगी, उनको भी एज में यहाँ पर पाँच साल की छूट मिलने वाली है। ओके, और जैसा कि आपको हमने बताया था यहाँ पर सबसे पहले आपको हमने बताया था कि आपकी जो एज में छूट मिलती है किसको, एससी एसटी ओबीसी को। तो अगर एससी एसटी ओबीसी ईडब्ल्यू जो कैंडिडेट हैं वो अप्लाई करते हैं अगेंस्ट अनरिजर्व कैटेगरी, तो उनको नो एज रिलैक्सेशन, उनको एज में कोई छूट नहीं मिलेगी अगर वो यहाँ पर किसके अगेंस्ट अप्लाई करते हैं, जनरल के अगेंस्ट वो अप्लाई करते हैं। अब इस वाली भर्ती में जो एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको नोट करनी है वो है आपका weightage for issue of call letters only. यहाँ पर देखिए आपकी जो चार पोस्ट की ऊपर वैकेंसी आउट हुई है, तो इन चारों ही पोस्ट के जो Admit Card आपके आने वाले हैं वो आपके आएंगे परसेंटेज के बेस पर। किसके बेस पर है, जो आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन रहने वाली है पोस्ट की, उस पोस्ट की जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है उसके परसेंटेज के बेस पर आपके Admit Card आउट होंगे। किसके लिए, मात्र और मात्र आपके Admit Card आउट होंगे। आपकी पहली प्रोसेस है जो आपके रिटन एग्जाम की होने वाली है। तो यहाँ पे देखिएगा जो आपके कॉल लेटर आउट होंगे उस कॉल लेटर में आपकी जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन की परसेंटेज है उसके अलावा भी आपकी परसेंटेज ऐड होती है। वो आपका Bro Gref का क्राइटेरिया वो क्या है वो भी सुन लीजिए। तो यहाँ पे देखिए, अगर यहाँ पर कोई आपका रिलेशन है Bro Gref में, तो आपके Bro Gref में अगर आप जो आपके पिताजी हैं, अगर आप उनके पहले संतान हैं तो आपको कितने परसेंट मिलेंगे, आपको यहाँ पर पंद्रह परसेंट मिलने वाले हैं। ये किस में ऐड होंगे, आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशन की परसेंटेज में। ओके, इसके अलावा यहाँ पर अगर आपके पास एनसीसी के सी सर्टिफिकेट है तो आपको दस परसेंट, बी सर्टिफिकेट के लिए एनसीसी के लिए पाँच परसेंट। अगर बात करें आप Bro Gref में यहाँ पर जो है सर्विंग पर्सन है तो आपको कितने यहाँ पर जो है परसेंटेज में ये जो है हेल्प मिलने वाली है पंद्रह परसेंट की। वही बात करें अगर आप सन ऑफ एक्स सर्विसमैन हैं तो कितने आपको यहाँ पर परसेंटेज में हेल्प मिलेगी, वो आपको तीन परसेंट मिलेगी। अगर आप स्पोर्ट्स पर्सन हैं स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और यूनिवर्सिटी लेवल के तो आपको यहाँ पर पाँच परसेंट। और अगर आप सीपीएल हैं, अगर आप लोग कैजुअल पेड लेबर हैं तो आपको यहाँ पर परसेंटेज में कितनी छूट मिलेगी, आपको दस परसेंट की। तो ये आपका क्राइटेरिया है किसके लिए, आपके रिटन एग्जाम के कॉल लेटर के लिए। लेकिन एक बात नोट कीजिए, ये आपका जो क्राइटेरिया है ना, ये आपका मात्र और मात्र जो आपका कॉल लेटर है रिटन एग्जाम के लिए उसमें ऐड होगा। जो आपकी मेरिट बनेंगे ना फाइनल मेरिट, उसमें आपका ये वाला मैटर को यहाँ पर ऐड नहीं होने वाला है। ओके, इसके अलावा देखिएगा ये जो फॉर्म आपके हैं ये आपके ऑफलाइन तरीके से आपको अप्लाई करने हैं, लेकिन इसमें भी आपको फीस पे करनी है और फीस पे किसको कितनी करनी है वो ध्यान से देख लीजिए। तो आपके जो जनरल कैटेगरी वाले कैंडिडेट हैं, इसके अलावा जो आपके ई डब्ल्यू एस वाले कैंडिडेट हैं, अब चाहे वो एक्स सर्विसमैन ही क्यों ना हो या फिर ओपन कैटेगरी ही क्यों ना हो, दोनों को ही यहाँ पर पचास रुपये फीस पे करनी होगी। और इसके साथ ही साथ जो ओबीसी वाले कैंडिडेट हैं, अदर बैकवर्ड क्लास वाले, उनको भी यहाँ पर कितनी फीस पे करनी है, पचास रुपये की। लेकिन आपका जो एससी कैटेगरी है, जो एसटी कैटेगरी है, इनको यहाँ पर फीस कोई पे नहीं करनी होगी। तो फीस पे आपको किस प्रकार से करनी है वो भी आपको हम बताएंगे, बस आप वीडियो को ध्यान से देखते रहिएगा। लेकिन इससे पहले हम बात करते हैं कि आपके यहाँ पर जो भर्ती आई है, इस भर्ती में आपकी हर एक पोस्ट के जो सिलेक्शन प्रोसेस है, रिक्रूटमेंट प्रोसेस, वो क्या रहेगी, तो वो सुन लीजिए। तो यहाँ पर सबसे पहले आपका क्या होगा, सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होगा और रिटन एग्जाम के लिए आपके इश्यू ऑफ कॉल लेटर, आपके कॉल लेटर जारी किए जाएंगे। अब वो कॉल लेटर, वो Admit Card किसके जारी किए जाएंगे, तो देखिएगा यहाँ पर आपका लिखा हुआ है कि minimum ten times of the vacancy advertise in each category S C, S T, O B C, E W S, U R, यानी कि आपके जो भी पोस्ट हैं और उस पोस्ट में आपकी जो भी कैटेगरी है और उस कैटेगरी का जो वैकेंसी है, तो उस वैकेंसी के जो दस गुना कैंडिडेट हैं वो आपके बुलाए जाएंगे। जैसे कि मान लीजिए आपका ड्राइवर की वैकेंसी है।
और ड्राइवर की वैकेंसी में आपकी यूआर की सात वैकेंसी हैं, तो सात के दस गुणा यानी कि आपके सत्रह से कैंडिडेट हैं जो आपके Admit Card के लिए बुलाए जाएंगे, उनको रिटन एग्जाम में जो हो अपीयर होने के लिए कहा जाएगा। तो यहाँ पर आपको एक चीज़ नोट करनी है कि वैसे तो यहाँ पर आपके वैकेंसी के जो दस गुना कैंडिडेट हैं वो आपके बुलाए जाएंगे, लेकिन ये जो आपका रेशियो है, आपका डाटा है, वो आपका ऊपर नीचे हो सकता है। वो कैसे हो सकता है तो देखिए, अगर आपके यहाँ पर फॉर्म जो है ना वो आपके किसी पोस्ट के लिए किसी कैटेगरी के कम अप्लाई होते हैं तो आपका परसेंटेज जो है वो कम हो सकता है। इसके अलावा अगर आपके फॉर्म ज़्यादा अप्लाई हो जाते हैं लेकिन आपके जो सही फॉर्म है जो आपके BRO Gref की प्रोसेस के दौरान सही अप्लाई हुए हैं, अगर उनका डाटा भी कम होता है तो भी आपकी परसेंटेज कम जा सकती है। इसके अलावा अगर आपके फॉर्म ज़्यादा मात्रा में अप्लाई हो जाते हैं और आपके फॉर्म ज़्यादा मात्रा में सही पाए जाते हैं तो वहाँ पर जो आपकी कट ऑफ बनने वाली है आपकी क्वालिफिकेशन की, वो आपके थोड़ी हाई जा सकती है। ये बात आप लोग जरा ध्यान में रखिएगा। ओके, और एक चीज़ और कि यहाँ पर जो आपकी Admit Card की कट ऑफ बनेगी ना वो आपकी कैटेगरी वाइज बनने वाली है, यानी कि आपकी एससी की अलग से, एसटी की अलग से, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, यूआर इन सभी के अलग से बनने वाली है। यहाँ पर जो आपकी रिजर्व कैटेगरी वो जनरल में काउंट नहीं होंगी, यह बात आप जरा याद रखिएगा। अब यहाँ पर अगर हम बात करें आपके सिलेक्शन प्रोसेस की, तो आपको हमने बताया कि यहाँ पर आपका पहला प्रोसेस क्या होगा, वो होगा आपका रिटन एग्जाम। अब रिटन एग्जाम का किस प्रकार का होगा वो भी सुन लीजिए। तो आपका जो रिटन एग्जाम है ना वो आपका देखिएगा सब्जेक्टिव भी हो सकता है और आपका ऑब्जेक्टिव भी हो सकता है। ये BRO Gref का पैटर्न कोई फिक्स है नहीं है, लेकिन आपका 99% आपको हम अगर बताएं तो आपका जो एग्जाम होने वाला है वो आपका ऑब्जेक्टिव ही रहेगा। सब्जेक्टिव आपका एक परसेंट चांस है कि आपका कंडक्ट करवाया जाए, अदरवाइज आपका एग्जाम ऑब्जेक्टिव रहने वाला है। इसके अलावा बात करें यहाँ पर आपका जो एग्जाम होने वाला है क्या उसकी ड्यूरेशन भी सेम रहेगी, लेकिन आपकी ड्यूरेशन सेम नहीं रहेगी, वो आपकी पेपर के अकॉर्डिंग होगी। यानी कि अगर आपका पेपर ऑब्जेक्टिव होता तो अलग से, अगर आपका सब्जेक्टिव होता तो अलग से, जो कि आपका एक घंटे से लेकर तीन घंटे के बीच में ड्यूरेशन कितनी भी हो सकती है, ये आपका BRO Gref डिसाइड करेगा कब आपके एग्जाम के टाइम। ओके, लेकिन यहाँ पर आपको रिटन एग्जाम में जो सबसे मेन पॉइंट आपको याद रखना है वो ये है कि आपको यहाँ पर कट ऑफ में आने से पहले जो BRO Gref का मिनिमम क्राइटेरिया है वो आपको पास करना होगा। अब वो किसके लिए कितना है, तो आपको जो यूआर कैटेगरी है, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी, इनके लिए आपका मिनिमम पचास परसेंट, यानी कि आपका जो एग्जाम का क्वेश्चन का लेवल है उसमें से आपको टोटल पचास परसेंट तो लाने ही होंगे आपके कट ऑफ में आने के लिए। इसके बाद आपके जो S C S T category इनको यहाँ पर चालीस परसेंट लाने होंगे। अगर आप लोग अपने एग्जाम में मिनिमम इतना स्कोर करते हैं कैटेगरी वाइज तो यहाँ पर उसको बाद में आपको कट ऑफ में काउंट किया जाएगा। तो देखिएगा यहाँ पर आपकी पहले प्रोसेस क्या होगी रिटन एग्जाम की। तो अगर आप लोग अपना रिटन एग्जाम क्वालिफाई कर लेते हैं उसके बाद आपका क्या होगा पीईटी, जिसको हम बोलते हैं फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट है। अब वो कितना होगा वो आपको बिल्कुल ऑफिशियल दिखाने वाले हैं। इसके बाद आपका क्या होगा फिजिकल के बाद उसके बाद आपका फिजिकल के बाद होगा प्रैक्टिकल या फिर आपका ट्रेड टेस्ट, जिसको हम यहाँ पर ट्रेड टेस्ट या फिर प्रैक्टिकल टेस्ट, इनमें से कोई भी आपको नाम उनको दे सकते हैं। तो अब देखिएगा यहाँ पर आपका फिजिकल आप क्लियर कर देते हैं, आप लोग अपना जो प्रैक्टिकल टेस्ट है, ट्रेड टेस्ट वो भी क्लियर कर देते हैं। तो उसके बाद आपका क्या होगा, उसके बाद आपका कंडक्ट होगा मेडिकल टेस्ट। बस ये आपकी प्रोसेस रहेगी। उसके बाद आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो आपकी आउट कर दी जाएगी। ओके, अब यहाँ पे देखिएगा जो आपके सबसे इंपॉर्टेंट जानकारी है वो है आपके एसेंशियल क्वालिफिकेशन की। तो सबसे आपकी जो पहली पोस्ट है वो है आपके MSW painter की। तो देखिएगा पेंटर के लिए आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो क्या होनी चाहिए। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर 10वीं पास होना अनिवार्य है, ये आपकी बिल्कुल एसेंशियल क्वालिफिकेशन है। इसके साथ ही साथ आपके पास से पेंटर की सर्टिफिकेट होनी चाहिए। अब ये जो आपकी पेंटर के सर्टिफिकेट है कहाँ से होनी चाहिए, तो आपकी इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट या तो फिर आपकी जो ट्रेड है आपकी सर्टिफिकेट हो आईटीआई से हो, या फिर आपकी किसी भी इंडस्ट्रियल ट्रेड सर्टिफिकेट से हो, या फिर national council for training in the vocational trade से आपकी अगर सर्टिफिकेट है किसकी, पेंटर ट्रेड के, तो आप लोग पेंटर ट्रेड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। वही बात करें देखिएगा यहाँ पर आपको लिखा हुआ कि इसमें आपका पेंटर के लिए जो ट्रेड टेस्ट है ना वो भी आपका कंडक्ट होगा, फिजिकल टेस्ट आपका कंडक्ट होगा, और यहाँ पर आपका जो मेडिकल टेस्ट वगैरह है सब कुछ आपका कंडक्ट होने वाला है आपके पेंटर के ट्रेड के लिए। देन हम बात करें आपके अगले पोस्ट की, तो वो कौन सी है, वो है आपके MSW मेस वेटर की। तो मेस वेटर के लिए देखिएगा बस आपको मात्र क्या है, मात्र आपको 10वीं पास होना चाहिए। अगर आप लोग 10वीं पास हैं तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं किसके लिए, मेस वेटर की पोस्ट के लिए। इसके अलावा यहाँ पर आपका मेस वेटर में भी आपका जो ट्रेड टेस्ट होता है प्रोफिशिएंसी टेस्ट वो भी कंडक्ट होगा। इसके बाद आपका फिजिकल कंडक्ट होगा, तो उसके बाद आपका मेडिकल कंडक्ट होगा। तो यहाँ पर ये सभी प्रोसेस आपके किसके अंदर होने वाली है, आपकी मेस वेटर के अंदर। देन आपकी जो अगली पोस्ट है वो है आपकी देखिएगा व्हीकल मैकेनिक की। तो अगर आप देखिएगा 10वीं पास हैं तो आप 10वीं पास होने पर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन इसके साथ ही साथ आपके पास से सर्टिफिकेट होनी चाहिए किसकी, या तो आपके पास से मैकेनिक मोटर व्हीकल की, या फिर मैकेनिक डीजल की, या फिर मैकेनिक हीट इंजन की। अगर इनमें से किसी एक ट्रेड में भी आपके पास सर्टिफिकेट है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं व्हीकल मैकेनिक के लिए। लेकिन अगर आपके पास यहाँ पर इनमें से आपके पास कोई सर्टिफिकेट नहीं है तो ध्यान से सुनिए, आपके पास है मैकेनिक इंटरनल कंबस्टन इंजन या फिर मैकेनिक ट्रैक्टर की अगर आपके पास आईटी से सर्टिफिकेट है तो भी आप लोग अप्लाई कर सकते हैं किसके लिए, व्हीकल मैकेनिक के लिए। इसके बाद आपके जो यहाँ पर लास्ट की पोस्ट है वो है आपके ड्राइवर की। तो ड्राइवर के लिए देखिएगा आपको सबसे पहले दसवीं पास होना चाहिए और इसके साथ ही साथ आपके पास जो है हैवी मोटर व्हीकल का लाइसेंस होना चाहिए। यहाँ पर जो लाइट लाइसेंस है वो आपका एलिजिबल नहीं होगा, मान्य नहीं होगा। आप यहाँ पर ड्राइवर के पोस्ट के लिए अगर आपके पास हैवी लाइसेंस है, अब वो चाहे कितना भी पुराना हो कितना भी नया क्यों ना हो, यहाँ पर बस आपकी एक चीज़ काउंट होगी कि आपकी एप्लीकेशन रजिस्टर्ड होने की जो लास्ट डेट है वो कौन सी है, सत्रह जनवरी दो हज़ार बाईस से। तो अगर सत्रह जनवरी दो हज़ार बाईस से पहले का आपके पास लाइसेंस है तो आप लोग एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। यहाँ पर कोई भी आपको एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है ड्राइवर की पोस्ट के लिए अप्लाई करने के लिए। ओके, वहीं अगर हम बात करें कि आपका जो पहला प्रोसेस होने वाला है रिटन एग्जाम का, उसमें आपका सिलेबस क्या रहेगा, तो आपका जो सिलेबस है ना वो आपका हर एक पोस्ट वाइज अलग अलग रहने वाला है। जैसे कि पेंटर के ट्रेड के लिए आपका जो सिलेबस रहेगा वो यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हैं। उसमें आपका जनरल नॉलेज प्लस में आपको जो पेंटर के ट्रेड है उसका जो आपका रिलेटेड सब्जेक्ट का सिलेबस होता है वो आपसे पूछा जाएगा। वहीं आपके अगले पोस्ट में क्या होगा, अगले पोस्ट में आपसे पूछा जाएगा जीके और आपका मैथ्स वेटर का जो आपका सिलेबस होता है उसके बारे में। देन आपका जो देखिएगा व्हीकल मैकेनिक का सिलेबस है वो आपका ट्रेड का प्लस आपका जीके का सिलेबस इसमें ऐड होगा। और आपका जो लास्ट की पोस्ट है वो आपका ड्राइवर का, जिसमें आपके ड्राइवर के बारे में और प्लस में आपका जीके का सिलेबस यहाँ पर आपका काउंट किया जाएगा। और यहाँ पर आपको बता देते हैं कि इस भर्ती में जितने आपकी पोस्ट रहने वाली है और इन सभी पोस्ट का जो भी सिलेबस आपका रहने वाला है, इनकी बिल्कुल आपको हम अच्छे तरीके से बिल्कुल गारंटी के साथ तैयारी करवाने वाले हैं। अगर आप लोग BRO Gref की इस भर्ती किसी भी पोस्ट की तैयारी करना चाहते हैं, आपको ट्रेड का सिलेबस करवाया जाएगा, प्लस में आपका जो जीके का सिलेबस है, यानी कि आपके इस नोटिफिकेशन में जिस भी ट्रेड का आपका जो भी सिलेबस दिया गया है उसकी बिल्कुल अच्छे तरीके से कंप्लीट सिलेबस के साथ आपको हम तैयारी करवाने वाले हैं। अगर आपको BRO Gref की इस भर्ती की किसी भी पोस्ट की तैयारी करनी है तो आपको यहाँ पर स्क्रीन नंबर दिया होगा eight nine three zero six three eight five two six, नवासी तीन सौ छः अड़तीस पाँच सौ छब्बीस, इस नंबर पर आप लोग व्हाट्सएप कर सकते हैं और यहाँ पर इस भर्ती के बारे में जानकारी आप लोग, इसके बैच के बारे में जानकारी आप लोग ले सकते हैं। ओके, अगर बात करें यहाँ पर आपकी जो पे स्केल होने वाली है तो देखिएगा आपकी जो पे स्केल है ना पेंटर के लिए वो आपकी स्टार्टिंग सैलरी रहेगी अट्ठारह हज़ार। लेकिन ध्यान से सुन लीजिए, जो अट्ठारह हज़ार है ना वो आपकी बेसिक सैलरी है। इसमें आपको जो अलाउंस मिलते हैं, जो टी ए डी वगैरह, वो आपका अलग से है। बेसिक सैलरी आपकी अट्ठारह हज़ार रहने वाली है। वहीं बात करें मेस वेटर के लिए तो वो आपकी अट्ठारह हज़ार होगी, व्हीकल मैकेनिक के लिए उन्नीस हज़ार नौ सौ होगी और आपके ड्राइवर के लिए कितनी होने वाली है उन्नीस हज़ार नौ सौ। ये सब आपकी बेसिक सैलरी है, इसमें आपको अलाउंस वगैरह जोड़कर आपकी सैलरी जो एक अच्छी खासी सैलरी आपको देखने को मिल जाती है।
तो यहाँ पे देखिएगा इस भर्ती में आपकी जो पहली प्रोसेस होगी वो होगी आपकी रिटन एग्जाम की, जो कि आपको हमने बता दिया है। अब अगर आप लोग अपना रिटन एग्जाम क्वालिफाई कर लेते हैं उसके बाद आपका फिजिकल कंडक्ट होगा। अब फिजिकल किसका कितना होगा, देखिए आपके सभी पोस्ट मेस वेटर, आपकी पेंटर की, व्हीकल मैकेनिक के, ड्राइवर की, इन सभी का फिजिकल आपका सेम होगा और वो आपका वन मिल रेस, जो कि आपको कितने टाइम में क्लियर करनी होगी, जो कि आपको क्लियर करनी होगी टोटल दस मिनट में। और ध्यान से सुनिए, सिर्फ आपका पासिंग होने वाला है, यानी कि आपको जो रेस है वो सिर्फ क्वालिफाई नेचर को पास करनी होगी, इसके कोई नंबर आपको मेरिट में नहीं मिलने वाले हैं। ओके, तो यहाँ पे देखिएगा आपके BRO Gref की जो ये वाली नई भर्ती है इसके बारे में जो भी आपकी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन थी वो आपको हमने बता दी है। अब यहाँ पर जो फॉर्म आपको अप्लाई करना है वो आपको ऑफलाइन तरीके से अप्लाई करना है, लेकिन ध्यान से सुनिए, आपका जो Admit Card आने वाले हैं वो आपके परसेंटेज बेस पर आएंगे, लेकिन उस परसेंटेज से पहले आपकी एक अहम चीज़ होती है, वो होती है आपका फॉर्म। क्योंकि अगर फॉर्म में आप एक छोटी सी मिस्टेक भी कर दोगे ना तो आपकी परसेंटेज ज़्यादा होने पर भी आपका Admit Card नहीं आएगा। तो इसके लिए देखिएगा यहाँ पर इस वीडियो में इस सब भर्ती के जो आपकी Complete Selection Process है, जो आपका एज क्राइटेरिया, आपका क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया जो भी आपका रखा गया है वो आपको हमने बता दिया है। अब यहाँ पर इसके बाद हम क्या करेंगे कि आपके फॉर्म को अप्लाई करने के लिए जो आपकी प्रोसेस है ना, इसके ऊपर आपको बिल्कुल डिटेल में वीडियो मिल जाएगी, जहाँ पर आपको हम बिल्कुल अच्छे तरीके से पॉइंट वाइज आपको बताएंगे कि आपको फॉर्म किस प्रकार से अप्लाई करना है, आपको कहाँ पर क्या फिल करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको अटैच करने हैं, फीस की किस प्रकार से आपको पे करनी है, फॉर्म कहाँ पर आपको भेजना है, वो सारी बातें बिल्कुल अलग से डिटेल वीडियो आपको हम बता देंगे। ओके, तो वेट कीजिएगा और यहाँ पर आपको जो सिलेक्शन प्रोसेस थी वो आपको हमने इस वीडियो में बता दी है। तो उम्मीद है कि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपका फॉर्म के अलावा कोई और डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो जुड़े रहिएगा आगे के नए अपडेट के लिए। Thanks for watching, keep supporting. जय हिंद।